नेक्स्कॉलर है राजीव लखनों से हमारे साथ स्वागत है राजीव आपका आपका नमस्कार नमस्कार जी अधर मेरी मिसिस की उमर है प्रॉक्स 45 के असपास जी तो इनने हाथों के तल्वों में पैरों के तल्वों में काफी पें था भी पांचे मैंने पहले तो उनने प्रिटमेट लिया और तो दवाई खिलाते रहे हैं उनको लेकिन उसमें कुछ खास रिलीफ मिला रही है ठीक है तो दर्शा करा है तो उसमें इनका रूमाटाइट अफैटिस निकला था रूमाटाइट अफैटिस और लूरिक एसिट आयसा 7.8 तो इनका टीटमेंट चल रहा है 50 पर्शन के करीब अराम है लेकिन हम जैसे एक पोजिशन पर आ कि जैसे आराम रूप गया हो जैसे इनको कमर में भी तकलीफ होगी अज़ा परों के तलों में अब यह की पैरों की फिंगर में अराम आ गया है लेकिन जैसे एडी वेगरा रहती है तो पंदा दिस्टमें बहुत प्रॉलम देता है वह बहुत दीरे चल नहीं है अज़ा पिंड्लियों में और थाइज में बज़ देखिए एक अच्छा सा निस्खा है और वो ये है कि यह थोड़ा फाइदा करेगा दो तीन महीने में पूरी तरह लेकिन जो फाइदा करेगा तो फाइदा ही करेगा और जो यूरिक बढ़ा हुआ है और कोई भी वज़ा है तो उसको निकाल देता है यूरिक वो जादा यूरी कैसी टोक रहती है किड्नी की जिम्मदारी है कि वो जरुरत के मताबिक चीजों को रोके बाकी को निकाल दे पेशाब के जरीए तो 400 ग्राम आपको लेनी है अलसी अलसी आपकी धर्म पतनी जानती होंगी अलसी ले ले गौन्द सिया एक गौन्द है मुश्किल से मिलता है असली लेना असली के बड़ा जरूरी लेना 100 ग्राम काला गौन इसमें मिलाकर पाउडर बनाकर रखें और देखिए एक ग्राम सुबा एक ग्राम शाम खाना है एक बड़ा कैपसूल की बरावर आठ दिन के बाद फाइदा शुरू होगा शायद दो चाह दिन पहले दो चाह दिन बाद भी हो सकता है लेकिन ये इस रोग को जड़ से खतम करता है मेरा तजर्बा है आप इसको इस्तमाल कर सकते हैं